नमस्कार, मैं विकास त्यागी स्वागत करता हूं आपका <clears throat> EXAMBABA247 पर। फिर एक नया दिन, फिर एक नया सवाल आपके सामने। और अगर आप खुद से सॉल्व करना चाहते हैं तो वीडियो को यहीं पर पॉज करें, खुद से ट्राई करें और फिर बाद में आकर सॉल्यूशन देख लें। और जिन बच्चों को सॉल्व नहीं करना है, आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए सवाल आपके सामने ये रहा, अंडर रूट में, स्क्वायर रूट में one plus forty eight into forty nine into fifty into fifty one, इसकी वैल्यू आपसे पूछी है। और इस तरीके का सवाल हमेशा एक सिंगल पैटर्न पर रहता है। पैटर्न क्या रहता है? वन प्लस में, उसके बाद में लगातार चार संख्याओं की गुना होती है। अंडर रूट के अंदर, स्क्वायर रूट के अंदर प्लस वन, फिर उसके बाद लगातार चार संख्याओं की गुना होती है। अब ये संख्याएं वो उलट फेर करके दे सकता है, जरूरी नहीं है इसी सीक्वेंस में देगा कि पहले सबसे छोटी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी। हो सकता है कि 48 कहीं बीच में डाल दे, सबसे शुरू में 51 डाल दे, फिर 50, फिर 48, फिर 49। इन संख्याओं की पोजीशन चेंज कर सकता है, इस प्लस वन को आगे पीछे कहीं भी रख सकता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन जो सेट करेगा वो करेगा इसी फॉर्मेट में, तो इस फॉर्मेट को ध्यान से देखिएगा। और इस तरीके के फॉर्मेट का जो आंसर है आप सिंपल एक लाइन में आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए समझते हैं भाई। देखिए one plus forty eight into forty nine into fifty into fifty one. सबसे पहले मैं इस सवाल को वेरिएबल्स में तोड़ लेता हूं। अभी नंबर्स में है, वेरिएबल्स में मैं इस सवाल को सेट कर लेता हूं। मैं इस 48 को क्या मान लेता हूं भाई, अपना x, ठीक है। तो मेरा 49 क्या हो जाएगा, x प्लस वन, फिफ्टी हो जाएगा मेरा x प्लस टू, फिफ्टी वन हो जाएगा मेरा x प्लस थ्री, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं भाई, ध्यान से देखना। One plus x into x plus one into x plus two into x plus three, ये सवाल है। अगर इसी चीज को मैं इस तरीके से भी लिखना चाहूं, one plus x, x plus three, x plus one और एक्स प्लस टू, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलिए अब आगे करना सोल्व करते हैं भाई।
वन प्लस अंदर मल्टीप्लाई की क्या बनेगा, x square plus three x. इन दोनों के अंदर मल्टीप्लाई करूंगा कितना बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की टू में करूंगा टू एक्स प्लस वन की एक्स में करूंगा तो एक्स, और ये बनेगा टू प्लस का टू। ठीक है, चलिए भाई थोड़ा सा और सोल्व कर लेते हैं। One plus x square plus three x, ये बना आपका x square plus three x plus two. Two x और एक्स जुड़कर थ्री एक्स हो गए। अब जैसे ही आप यहां तक पहुंचे तो आपने देखा कि x square plus three x यहां पर भी है और x square plus three x यहां पर भी है। आप चाहे तो सीधा सीधा ऐसे ही मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आप इस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका मल्टीप्लिकेशन थोड़ा सा और डिफिकल्ट हो जाएगा। तो हम इसे और छोटा करने के लिए मैं इसको ही एक अलग वेरिएबल मान लेता हूं, मैं इसको मान लेता हूं फॉर एग्जांपल y, मैंने इसको मान लिया। X square plus three x को मैंने क्या मान लिया, y। चलिए, अगर आपने y मान लिया है तो ये क्या बना, अंडर रूट के अंदर वन प्लस वाई, और x प्लस थ्री एक्स को आपने y माना था तो y plus two, one plus y square plus two y. जैसे ही आपने ये देखा ये क्या बन गया आपका, a प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला क्या होता है, देखिए a square plus two a b plus b square. अगर मैं यहां की बात करता हूं, ये रहा आपका ए स्क्वायर, ये रहा आपका वन स्क्वायर बी स्क्वायर, और ये रहा टू वाई इंटू वन। तो किसका बना फॉर्मूला अंदर, अगर आप ध्यान से देख रहे हैं, y प्लस वन का होल स्क्वायर, और स्क्वायर रूट में से y प्लस वन केवल बाहर आ जाएगा। ठीक है, स्क्वायर रूट में से केवल क्या बाहर आ जाएगा, y प्लस वन, और y आपने क्या माना था बच्चों, x square plus three x. मतलब इस पूरे की जो सॉल्यूशन करके आया वो कितना आया, x square plus three x plus one. बस यही रिजल्ट हमेशा आपको यूज करना है। जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए आपको इसी रिजल्ट को याद रखना है, ये पूरी कहानी आपको याद नहीं रखनी है, केवल और केवल यही रिजल्ट आपको याद रखना है। अब रिजल्ट में वैल्यू पुट कर देते हैं।
ये रहा आपका आंसर। तो आगे से कभी भी इस तरीके के क्वेश्चंस आए जिसमें स्क्वायर रूट के अंदर चार लगातार टर्म की मल्टीप्लिकेशन हो और प्लस वन हो, तो आप क्या करेंगे, सबसे छोटी वैल्यू को का स्क्वायर प्लस तीन गुना सबसे छोटी वैल्यू प्लस वन। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है और आप इस तरीके की और वीडियोस देखना चाहते हैं और अपनी नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपके कोई सुझाव हो या आपका कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिख दें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए ताकि वीडियोस अपलोड होते ही आप देख लें। धन्यवाद।